सो फ्रेंड, आज है हमारे पास Unboxing के लिए Oppo A9 2020। आज इस डिवाइस की करने वाला हूं मैं Unboxing और आप लोगों को बताने वाला हूं कि इसके बॉक्स कंटेंट में क्या क्या चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल जाएंगी और ये डिवाइस कैसा होने वाला है आप लोग के लिए। तो ध्यान से देखिए इस पूरे वीडियो को। सो हाय फ्रेंड्स, मैं हूं विवेक, आप देख रहे हैं Sharmaji Brothers. तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस डिवाइस की Unboxing. सो फ्रेंड, ये रहा हमारे डिवाइस का बॉक्स। तो चलिए फटाफट इसे मैं अनबॉक्स कर लेता हूँ। तो कुछ इस तरीके से हम लोग यहाँ से इसे ओपन कर लेंगे। काफ़ी ये टाइट फिट है। इसे ओपन करते ही यहाँ पे आप देख पाएंगे ऊपर में आप लोग को एक पाउच देखने को मिल जाएगा। तो इसे भी मैं यहाँ से बाहर निकाल लेता हूँ और इसे भी हम लोग ओपन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आप लोग को ये देखिए एक अच्छा सा केस मिल जाता है, टीपीयू केस, जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, यहाँ पर आप देख पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को पेपर वर्क्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वारंटी कार्ड वगैरह और यूज़र गाइड वगैरह आप लोग को Oppo की तरफ से दिए गए हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सिम इजेक्शन टूल मिल जाता है। चलिए उसके बाद आप नीचे में देख सकेंगे यहाँ पे आपका मेन डिवाइस है। तो इसे मैं यहाँ से बाहर निकाल लेता हूँ कुछ इस तरीके से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। फिलहाल इसे हम लोग कर लेते हैं साइड में। साइड में करने के बाद हम लोग बाकी की चीज़ें देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग को एक बड़ा सा चार्जर मिल जाता है, ये देखिए। तो इसे आप रीड कर सकते हैं। ये टेन वाट का चार्जर है जो Oppo के डिवाइस के साथ हमें मिला है। इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और ये देखने में भी काफ़ी बड़ा है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को एक केबल मिल जाता है। तो ये टाइप सी केबल है और इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, जो कि आपके डिवाइस के चार्जिंग और डाटा सिंकिंग में काम आने वाला है। मैं आप लोग को दिखा दूँ, ये देखिए यहाँ पे आप लोग को टाइप सी केबल मिल जाती है। और उसके बाद यहाँ पे आप लोग को एक अच्छी क्वालिटी के ईयरफोन भी मिल जाते हैं। इसका जो साउंड है मैंने सुना हुआ है पहले, तो ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी के आप लोग को ईयरफोन दिए गए हैं। चलिए यहाँ पे हमारा बॉक्स कंप्लीट खाली हो चुका है। तो हम लोग आ जाते हैं अपने डिवाइस की तरफ। तो इसे मैं यहाँ से बाहर निकाल लेता हूँ। तो यहाँ से हम लोग इसे ओपन कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। ओपन करते ही आप डिवाइस को देखेंगे तो देख सकते हैं आपको काफ़ी अच्छा लुक मिलने वाला है, काफ़ी अच्छा कलर है। यहाँ पर मैं स्टिकर निकाल के भी आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी प्यारा लुक आप लोग को मिलने वाला है इस डिवाइस में। तो चलिए इसे ऑन कर लेते हैं। तो जैसे ये डिवाइस ऑन होता है इसका सेटअप मैं कंप्लीट करता हूँ और फिर से आता हूँ आप लोग के पास और बाकी की सारी चीज़ें आप लोग के साथ शेयर करता हूँ। सो फ्रेंड, मैंने इस डिवाइस का सेटअप कंप्लीट कर लिया है। तो चलिए मैं आप लोग को इस डिवाइस के बारे में एक एक करके सारी चीज़ें बता देता हूँ डिटेल में। और सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इस डिवाइस के डिज़ाइन के बारे में। तो जैसा कि आप यहाँ पे फ्रंट में देख पाएंगे काफ़ी बड़ा आप लोग को डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जो कि वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आता है। इसी नॉच के अंदर आप लोग को सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे फ्रंट में आप लोगों को two point five D curved glass का भी सपोर्ट मिल जाता है। बात करूँ उसके प्रोटेक्शन की, तो यहाँ पे आप लोगों को कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन मिल जाएगी। बैक साइड की तरफ आ जाते हैं तो ये जो डिवाइस है कंप्लीट प्लास्टिक बॉडी के साथ आती है, लेकिन यहाँ पे हाई क्वालिटी प्लास्टिक का यूज़ किया गया है। तो जब आप इस डिवाइस को अपने हाथ में होल्ड करेंगे तो काफ़ी आप लोग को प्रीमियम ये महसूस होने वाला है। काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी इस डिवाइस की है।
बैक में आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्लॉसी आप लोग को फिनिश मिल जाएगी, काफ़ी अच्छा कलर आप लोग को देखने को मिल जाता है। तो जब आप इस डिवाइस को बैक से देखेंगे तो काफ़ी अच्छा लुक आप लोग को मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग को क्वाड कैमरा का सपोर्ट मिल जाएगी, LED flash, fingerprint sensor, Oppo की ब्रांडिंग, ये सारी चीज़ें आप लोग को बैक में ही देखने को मिल जाती है। राइट साइड की तरफ आ जाते हैं तो यहाँ पे आप लोग को पावर की की मिल जाएगी। इसके अंदर हल्का सा ग्रीन कलर आप लोग को देखने को मिल जाएगा, जो कि इस डिवाइस को एक प्रीमियम टच देता है। लेफ्ट साइड की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आप लोग को वॉल्यूम का बटन मिल जाता है और सिम ट्रे मिल जाएगा। ऊपर की तरफ आ जाते हैं तो ये बिल्कुल क्लीन है, कोई भी चीज़ आपको यहाँ पे नहीं दी गई है। नीचे की तरफ जब हम लोग आते हैं तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि मेन स्पीकर, चार्जिंग स्लॉट जो कि टाइप सी है, मेन माइक्रोफोन और 3.5 mm ऑडियो जैक, ये सारी चीज़ें आप लोग को नीचे देखने को मिल जाती हैं। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं इस डिवाइस के डिस्प्ले की तरफ। तो यहाँ पे आप लोगों को 6.5 इंच की एक बड़ी एलसीडी पैनल मिल जाती है, आईपीएस एलसीडी पैनल मिल जाती है जो कि 720p प्लस को सपोर्ट करती है और यहाँ पे आप लोगों को 270 की पीपीआई मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे इसका जो डिस्प्ले है काफ़ी अच्छा है, काफ़ी कलरफुल है। तो अगर आप इस डिवाइस में वीडियो देखते हैं, मूवी देखते हैं, गेमिंग करते हैं तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस आप लोग को मिलने वाला है। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं ओएस के बारे में। तो यहाँ पे आप लोग को एंड्रॉइड 9.0 पाई का सपोर्ट मिल जाता है और क्योंकि ये जो डिवाइस है Oppo का डिवाइस है तो यहाँ पे आप लोग को कलर ओएस 6.1 का भी सपोर्ट मिल जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। अब बात कर लेते हैं इस डिवाइस के परफॉर्मेंस के बारे में। तो यहाँ पे आप लोग को स्नैपड्रैगन की तरफ से 665 का प्रोसेसर मिल जाता है जो कि 11 नैनोमीटर पर बना हुआ एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और 2.0 गीगाहर्ट्ज़ पर रन करता है। यहाँ पे आप लोग को जो जीपीयू मिलती है वो मिलती है एड्रीनो की तरफ से 610 की जीपीयू। चलिए मैं आप लोगों को इस प्रोसेसर के बारे में बता दूं तो ये जो प्रोसेसर है काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर है। अगर आप इस डिवाइस के साथ मल्टीटास्किंग करना चाहेंगे तो बड़ी आसानी से कर पाएंगे। अगर आप इसमें गेमिंग भी करना चाहेंगे तो बड़ी आसानी से कर पाएंगे। जैसा कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख ही पा रहे होंगे, ये जो डिवाइस है गेमिंग के लिए कैपेबल है, आप अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हैं। इस डिवाइस में आप पबजी हाई ग्राफिक्स में रन कर पाएंगे, आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं इस डिवाइस के मेमोरी डिपार्टमेंट के बारे में। तो ये जो डिवाइस है दो वेरिएंट के साथ आता है। पहला है four G B one twenty eight G B और दूसरा है eight G B one twenty eight G B. आप अपने यूजर्स के हिसाब से दोनों में से कोई एक वेरिएंट पिक कर पाएंगे। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कैमरे के बारे में। तो इस डिवाइस में आप लोगों को क्वाड कैमरा का सपोर्ट मिल जाता है। 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस है। तो यहाँ पे आप लोगों को चार कैमरे का सपोर्ट मिल जाएगा। फ्रंट में यहाँ पे आप लोगों को 16 मेगापिक्सल का सपोर्ट मिल जाता है। जैसा कि आप यहाँ पर कैमरा सैंपल देख ही पा रहे होंगे, ये जो डिवाइस है काफ़ी अच्छे फोटो खींचने के लिए कैपेबल है। जैसा कि आप यहाँ पर देख ही पा रहे होंगे, काफ़ी अच्छे फोटोज मैंने यहाँ पे क्लिक किए हैं इसी डिवाइस से। फ्रंट की अगर मैं बात करूँ तो आप सेल्फी भी देख पाएंगे और जज कर पाएंगे कि इसका सेल्फी कैमरा कितना पावरफुल होने वाला है। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं इस डिवाइस के फिंगरप्रिंट सेंसर के बारे में। तो इसका जो फिंगरप्रिंट सेंसर है आप देख ही पा रहे होंगे, ये काफ़ी फास्ट और एक्यूरेट है। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, मैं जैसे ही अपने फिंगर को टैप कर रहा हूँ इसके स्कैनर पे, ये क्विकली यहाँ पे अनलॉक हो जा रहा है और मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रही है। ये सुपर फास्ट तरीके से काम कर रहा है और काफ़ी एक्यूरेट भी है। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं इस डिवाइस के बैटरी डिपार्टमेंट के बारे में। तो इस डिवाइस में आप लोग को 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो अगर आप इस डिवाइस को हैवी से हैवी यूज़ भी करेंगे तो ये आराम से आप लोग को एक दिन का बैटरी बैकअप निकाल कर दे देगी। अगर इसको आप एकदम नॉर्मल यूज़ करते हैं तो ये डेढ़ से दो दिन का भी आप लोग को बैटरी बैकअप निकाल कर दे सकती है।
लेकिन यहाँ पे आप लोग को जो चार्जर मिलता है वो 10 वॉट का है। तो अगर आप इस डिवाइस को 0 टू 100 करना चाहेंगे तो लगभग आप लोग को 3 घंटे का समय लग जाएगा। और इसमें एक और ख़ास बात है, यहाँ पे आप लोग को रिवर्स चार्जिंग का भी सपोर्ट मिल जाता है। तो अगर आप चाहेंगे तो इस डिवाइस से किसी और डिवाइस को चार्ज भी कर पाएंगे। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो यहाँ पे Oppo ने अभी प्राइस कट किया है, तो ये डिवाइस आप लोग को तेरह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में मिल जाएगा। तो अगर तेरह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में एक ऑफलाइन डिवाइस की बात करूँ तो ये डिवाइस काफ़ी अच्छी डील साबित हो सकती है, क्योंकि इसका जो पुराना रेट है वो है सोलह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, लेकिन यहाँ पे जो नया रेट चल रहा है वो है तेरह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। तो अगर इस प्राइस टैग में अगर आप इस डिवाइस को लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा पैकेज आप लोग को मिल जाएगा। मैं फिर से बता दूं, ये जो डिवाइस है ये ऑफलाइन मार्केट के लिए है। आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। इस डिवाइस के बारे में मैंने आप लोगों को काफ़ी डिटेल में बताया है, तो आप लोग को ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोग के लिए नए नए वीडियोस लेकर आते रहता हूँ। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू।